आज हम बनाएंगे ऐसे Ladoo जिनको खाकर आपके सारे दर्द छूमंतर होने वाले हैं। बहुत ही मुफीद, बहुत ही टेस्टी और बहुत आसान सी ड्राई फ्रूट्स के Ladoo की रेसिपी है। सबसे पहले हमें गोंद को फ्राई कर लेना है। तो अभी मैंने एक कप घी लिया हुआ है, इसमें से तीन टेबल स्पून घी मैं इसमें डाल रही हूँ। हम गोंद को दो हिस्सों में डिवाइड करके फ्राई करेंगे जिससे कि ये ठीक से परफेक्टली फ्राई होगा। जब घी अच्छी तरह से गर्म हो जाएगा तब हम इसमें आधे गोंद डाल देंगे और लगातार चलाते हुए मीडियम टू हाई फ्लेम पर इसको फ्राई करेंगे। आप देखेंगे जब ये बिल्कुल पफी से हो जाएंगे तब समझ लीजिए परफेक्टली फ्राई हो गए और इनको निकाल लीजिएगा। गोंद अच्छी तरह से फूल गए, हम इनको निकाल लेते हैं और दूसरा बैच भी सेम इसी मेथड से हम फ्राई कर लेंगे। तो फिर से इसमें एक से दो टेबल स्पून घी डाल देंगे और बाकी के बचे हुए जो गोंद हैं वो हम फ्राई कर लेंगे। अच्छे से पफी हो जाने पर इनको भी निकाल लेंगे। तो गोंद हमारे फ्राई हो गए, अब हम बाकी के जो हमारे ड्राई फ्रूट्स हैं उनको फ्राई कर लेंगे। अब हम अपने उसी घी के कप में से दो टेबल स्पून के करीब दोबारा से घी गर्म करेंगे और अब हमें मखाने फ्राई करने हैं। तो मैंने तकरीबन 2 कप यानी कि सत्तर से अस्सी ग्राम मखाने लिए हुए हैं। इनको हम फ्राई कर लेते हैं। इनको हम जब तक फ्राई करेंगे जब तक ये गोल्डन और क्रिस्प नहीं हो जाते हैं। तो ये देखिए हमारे मखाने गोल्डन और क्रिस्प हो चुके हैं। बस अब हमें इनको भी बाहर निकाल लेना है। अब हमें दोबारा से दो टेबल स्पून के करीब घी गर्म करना है। उसी कप में से मैं ले रही हूँ जिससे कि हमें अंदाज़ा रहेगा हम कितना घी यूज़ कर रहे हैं। और इसमें डालेंगे आधा कप यानी कि सौ ग्राम काजू, सौ ग्राम डालेंगे बादाम, ये भी आधा कप है। और वन बाय फोर कप यानी कि तकरीबन चालीस से पचास ग्राम डालेंगे पिस्ता। पिस्ता ऑप्शनल है, नहीं डालना चाहते तो स्किप भी कर सकते हैं आप। और तकरीबन पचास ग्राम यानी कि वन बाय फोर कप डाल देंगे इसमें किशमिश। और इनको भी हमें फ्राई कर लेना है। इसको हम बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करेंगे, कलर वगैरह नहीं बदलना है, सिंपली इसका मॉइस्चर निकल जाए तब तक इसको फ्राई करना है। तो ये सारे ड्राई फ्रूट्स हमारे फ्राई हो गए, इनको भी हमें निकाल लेना है। अब इसी घी में वन बाय फोर कप मैं डाल रही हूँ मगज़, वन बाय फोर कप डाल देंगे तिल और वन बाय फोर कप डालेंगे इसमें खसखस। अगर आपको खसखस नहीं मिलती आपके शहर में तो आप स्किप कर सकते हैं इसको। आधा कप डाल देंगे नारियल, जिसको कि मैंने ग्रेट कर लिया है। आप चाहें तो नारियल का पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं, जो बुरादा होता है वो भी यूज़ कर सकते हैं। अब इसको भी हम फ्राई कर लेते हैं। तो बस हल्का सा इसको फ्राई करना है और इसको भी बाहर निकाल लेना है। तो इसको निकाल कर एक साइड में रख देते हैं और अब जितना भी हमारा घी बचा है हमारे कप में वो हम पूरा इसमें डाल देंगे। और वन बाय फोर कप डालेंगे इसमें बेसन। बेसन डालने से जो हमारे Ladoo बनते हैं बहुत ही सौंधे, बहुत ही खुशबूदार बनते हैं। तो थोड़ा सा बेसन ज़रूर आप इसमें यूज़ कीजिएगा। हल्का सा इसको भून लेते हैं एक से डेढ़ मिनट के लिए। जब हमारा बेसन भुन जाएगा डेढ़ से दो मिनट, हम इसमें 2 कप यानी कि तकरीबन तीन सौ ग्राम डाल देंगे आटा। ये गेहूं का आटा है और इसको हम भूनेंगे।
शुरू शुरू में आटा काफ़ी ड्राई लगेगा, लेकिन जैसे जैसे ये भुनता जाएगा ये घी को एब्जॉर्ब करता जाएगा और इसका टेक्सचर चेंज होता जाएगा। करीब 10 से 12 मिनट लगेंगे लो टू मीडियम फ्लेम पर आपको इसको भूनते हुए। जब तक इसमें एक अच्छा सा कलर नहीं आ जाए तब तक आपको इसको भूनना है। तो थोड़ी सी जो आपको मेहनत पड़ने वाली है वो आटा भूनने में पड़ेगी, क्योंकि जब तक आपका आटा अच्छे से नहीं भुनेगा आपके Ladoo में असल टेस्ट नहीं आएगा। भुना हुआ आटे के Ladoo का एक अलग ही टेस्ट होता है, एक अलग ही मज़ा होता है। तो परफेक्टली इसको भूनना ज़रूरी है। आटा हमारा एकदम परफेक्टली भुन चुका है, एक अच्छा सा कलर आ चुका है और इसकी खुशबू पूरे घर में महक रही है अल्हम्दुलिल्लाह। तो रख देते हैं अभी इसको एक साइड में। और इधर जो हमने गोंद फ्राई किया था इसको हमें थोड़ा सा क्रश कर लेना है। आप चाहें तो मिक्सर में भी आप इसको ग्राइंड कर सकते हैं, लेकिन ये थोड़ा चंकी फॉर्म में होता है, थोड़े से इसके जो मोटे मोटे दाने आते हैं खाते टाइम तो बहुत अच्छे लगते हैं। तो मैं प्रेफर करती हूँ जो भी मैं गोंद यूज़ करूँ उसको मैं हल्का सा क्रश करके यूज़ करूँ, ग्राइंड ना करूँ। लेकिन आप अपनी सहूलियत के हिसाब से या तो ग्राइंड कर लीजिएगा या फिर क्रश कर लीजिएगा। और इसको ट्रांसफ़र कर देंगे उस वेसल में जिसमें हमें सारे ड्राई फ्रूट्स की असेंबलिंग करनी है। अब ये मैंने मखाने एक मिक्सी में डाल दिए, इसको भी हमें हल्का सा दरदरा पीसना है, बहुत फाइन नहीं पीसेंगे, कोर्सली ग्राइंड कर लेंगे इस तरह से। और इसको भी उसी वेसल में ट्रांसफ़र कर देंगे। और जो ये जो आपके मोटे थोड़े बहुत पीसेस रह जाएंगे आप इसको हाथों से इस तरह से क्रश कर दीजिएगा। अब काजू बादाम और पिस्ता वगैरह भी मिक्सी के जार में डालेंगे और इनको भी दरदरा पीस लेंगे। अगर आप घर में किसी बुज़ुर्ग के लिए बना रहे हैं या फिर छोटे बच्चों के लिए बना रहे हैं तो आप इनको फ़ाइन ग्राइंड भी कर सकते हैं। अब ये जो खसखस, चार मगज़ और तिल वगैरह हमने लिए थे, नारियल वगैरह, इसको हम बग़ैर पीसे इसमें डाल देंगे। इसको ग्राइंड करने की ज़रूरत नहीं है। बुज़ुर्गों के लिए बना रहे हैं तो ग्राइंड भी कर सकते हैं। और ये जो हमारा आटा था जो हमने भून कर रखा है वो भी हम इसमें डाल देंगे। अब जल्दी से एक चाशनी बना लेते हैं। एक पैन में तीन टेबल स्पून के करीब पानी गर्म कर लेंगे और अब इसमें डालेंगे गुड़, क्योंकि मैं गुड़ के dryfruit laddu बना रही हूँ तो तकरीबन 250 ग्राम गुड़ है ये, ये हम इसमें डाल देंगे। 250 से 300 ग्राम तक आप गुड़ का इस्तेमाल कर सकते हैं इसमें। और अब इसको पका लेंगे जब तक गुड़ पानी में अच्छी तरह से घुल नहीं जाता है। हमें यहाँ पर इसको मीडियम टू हाई फ्लेम पर लगातार चलाते पकाना है ताकि गुड़ जले नहीं। और जब गुड़ पानी में अच्छी तरह से घुल जाए, इसमें कोई गांठ वगैरह ना रह जाए, गैस की फ्लेम को बंद कर दीजिएगा। और इस मिक्सचर को हमें गर्म ही ट्रांसफ़र कर देना है, डाल देना है अपने ड्राई फ्रूट्स वाले बोल में। तो हम ये पूरा इसमें ट्रांसफ़र कर देंगे। और पहले हम इसको स्पैचुला या फिर स्पून से मिक्स करेंगे क्योंकि हमारा जो गुड़ का मिक्सचर है वो काफ़ी गर्म है। जब ये छूने के लायक हो जाएगा तब हम इसको हाथों से मिक्स करेंगे। इसी के साथ हम इसमें एक टीस्पून के करीब छोटी इलायची का पाउडर डाल देंगे, जिससे कि लड्डुओं में बहुत अच्छी खुशबू आएगी। और इसी के साथ एक टीस्पून डाल देंगे सोंठ का पाउडर, जो कि सर्दियों में बहुत मुफीद होता है क्योंकि इसकी जो तासीर होती है वो गर्म होती है। अब हम इसको हाथों से मिक्स करेंगे जिससे कि सारी चीज़ें अच्छे से इसमें इवनली मिक्स हो जाएं। जब सब कुछ अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगा हमें इसके Ladoo बना लेने हैं। मिक्सचर के ठंडे होने से पहले ही हम इसके Ladoo बना लेंगे जिससे कि ये आसानी से बाइंड हो जाएंगे। तो ज़रूरत के हिसाब से पोर्शन लीजिएगा, मुट्ठी में कस के इसको पहले प्रेस कर दीजिएगा जिससे कि एक जगह अच्छे से इकट्ठा हो जाएगा और फिर इसको Ladoo का शेप दे दीजिएगा इस तरह से।
और इस तरह से बाकी के सारे ladoo बनाकर तैयार कर लीजिएगा। और इस तरह से हमारे गोंद और ड्राई फ्रूट्स के बहुत ही शानदार, बहुत ही बेहतरीन ladoo बनकर तैयार हैं। सर्दियों में ड्राई फ्रूट्स और गोंद से बने ये ladoo आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद हैं। अगर आप एक ladoo भी रोज़ कंज्यूम करेंगे ना तो ये आपको सर्दी से, ज़ुकाम, बुखार से आपकी हिफाजत करेगा, आपको बीमार पड़ने से बचाएगा। इसके साथ जो हम ये इसमें गोंद यूज़ करते हैं, ये आपके जोड़ों के दर्द के लिए बेहतरीन है। अगर आपके जोड़ों में दर्द रहता है, सर्दियों में बढ़ जाता है, तो आप रोज़ाना ये ladoo कंज्यूम करें। इंशाल्लाह आपके जोड़ों के दर्द की, घुटने के दर्द की ये सारी प्रॉब्लम्स इंशाल्लाह दूर होने वाली हैं और दूर नहीं तो एटलीस्ट कम तो इंशाल्लाह ज़रूर होंगी, आपको इससे आराम ज़रूर मिलेगा। ये ladoo Calcium और प्रोटीन का भी बहुत अच्छा सोर्स है, जिसकी वजह से हमारी हड्डियों को ये मजबूत करते हैं। ये ladoo एक रिच सोर्स है फ़ैट और फाइबर का, और जो दूध पिलाने वाली माएँ हैं उनके लिए भी ये बहुत मुफीद हैं। इसका सिर्फ एक ladoo आपको घंटों एनर्जी प्रोवाइड करने के लिए काफ़ी है, लेकिन फिर भी अगर आपको क्रेविंग है तो फिर आप दिन में दो ladoo ले सकते हैं किसी भी टाइम। और अंदर से भी आप इन ladoo का टेक्सचर देख सकते हैं कितना परफेक्ट है। बहुत शानदार हमारे ये ladoo बनकर तैयार होते हैं।